दोस्तों जिनको अपने काम में सफलोना है और जो जिन्दगी में कुछ उचा मुकाम हासिल करना चाहते हैं उनके लिए आज एक छोटी सी कहानी खुद पर विश्वास और दोसरों की नकरात्मक बातों को अंदेखा करना इस बात तो समझाने के लिए प्रसित कहानी बता रहा हूँ एक कुए में कुछ मेंड़क थे जिनका पूरा जीवन लगबगवईं पर बीच चुका था पर उन में से एक युवा मेंड़क उस कुए से बाहर आने का प्रयास करने रगा उसके प्रयास को देखकर पुराने मेंड़क उससे लगा तर कहते कि तुम्हारा प्रयास व्यर्थ है तुम कभी इस कुए से बाहर नहीं जा सकोगे लेकिन इसके बावजुद वो मेंड़क दिन रात इस प्रयास में लगा रहता और एक दिन सचमूच वो मेंढ़क एक लंबी छलांग लगा कर उस कुए से बाहर निकल जाता है जानते हो क्यों? सबसे पहली बात तो वो मेंढ़क बहरा था इसलिए उसे दोसरों की बाते सुनाई ही नहीं देती थी नहीं तो वो वाकई निरासो कर बैठ जाता दूसरा उसने अपने प्रयासों में लगातार मेहनत की और हाथ नहीं मानी तो दोस्तों जो अपने प्रयासों में लगातार मेहनत करता है और हाथ नहीं मानता उसी का जीवन सफल होता है